इस लेसन में आप सीखेंगे Microsoft Excel का Interface Ribbon और Quick Access Bar को Modify या तर्मीम कैसे कर सकती है नई वर्क बुक कैसे बनानी है और पहले से बनी हुई वर्क बुक को कैसे खोलना है Getting to Know Excel 2010 अब हम Excel के Interface के बारे में जानती है Interface से मुराद वो पहली स्क्रीन होती है जो किसी भी सॉफ्ट्वेर को Open करने के बाद हमारे सामने आती है Excel 2010 का Interface 2007 के Interface से मिलता जुलता है अगर आप Microsoft Excel पहली मरतबा इस्तिमाल कर रही है तो आपके लिए इसके Interface को तफ्जील से जानना ज़रूरी है Microsoft Office के बाकी सॉफ्ट्वेर की तरह Excel में भी Ribbon और Quick Access Toolbar मौझूद होते हैं जो आपको Title Bar के नीचे यहां नजर आ रहे हैं Ribbon में हमारे पास File, Home, Insert, Page Layout, Formulas, Data, Review और View के टैप्स नजर आ रही हैं हम बारी बारी इन टैप्स और इन में मौझूद टूल्स को तफ्सील से देखेंगे Microsoft Office के दूसरे Software से मुख्टलिफ हमारे सामने कुछ Options नजर आ रही हैं जिन में Name Box, Formula Bar, Column, Row, Worksheets, Horizontal, Scroll Bar, Page View और Zoom Control हैं Name Box Name Box आपको Selected Cell की Location और नाम बताता है जैसे ये देखें यहां हम एक Cell को Select करती हैं आप देखें कि इस Cell के गिर्द एक Border नजर आने लगा है इस Border को Name Box कहा जाता है जैसी ही हम ये Cell Select करते हैं तो यहां Name Box में देखें इस Cell का reference कि वो किस Row और किस Column में है लिखा हुआ आ जाता है मिसाल के तौर पर यहां हमने Column B और Row No. 4 का Cell मुंतखब करती हैं तो Name Box में B4 लिखा नजर आता है Formula Bar यह Formula Bar है इसमें आप Data को Enter या Edit करने के लिए Formula या कोई Function लिख सकते हैं और यहां लिखा गया Text, Formula या Function Cell में Apply होगा यह देखें यहां हमने पहले Cell C1 को Select किया और अब Formula Bar में Text लिखा आप देख सकते हैं कि Formula Bar में लिखा गया Text मुंतखब करता Cell में भी लिखा जा रहा है इसी तरह जब आप कोई Text किसी Cell में लिखें तो वो Automatically Formula Bar में भी लिखा जाता है Column Column मुख्तलिफ Cells का एक ग्रुप होता है जो Excel के पेश में Top to Bottom यानि Excel Sheet में उपर से नीचे तक जाती हैं ये देखें ये Column A है ये Column B जब आप माउस से Column के उपर क्लिक करेंगे तो ये देखें पूरा Column सिलेक्ट हो गया यानि इस Column के तमाम Cell Horizontally सिलेक्ट हो गए है Row Excel Sheet में पेश के बाएं से दाएं यानि Left to Right Cells को Row कहते हैं ये देखें हमने स्क्रीन के बाएं जानिब नमबर चार पर क्लिक किया तो Left to Right एक लाइन में Cells सिलेक्ट हो गए हैं आप किसी भी Cell पर क्लिक करके Left to Right या Right to Left Cell को सिलेक्ट कर सकते हैं Ribbon Ribbon में वो तमाम कमांड्स होती हैं जो आपको Excel में काम के दौरान मुक्तिलिफ आपरेशन्स परफॉर्म करने के लिए जरूरी होती हैं Ribbon में मुखतिलिफ tabs होते हैं और हर tab में मुखतिलिफ COMMANDS, Groups की सूरत में मौजूद होती हैं Ribbon में आप अपनी जरूरत के मताबिक tags और COMMANDS का इजाफा भी कर सकते हैं जिनमें आप अपनी फेवरिट कमांड्स को एड़ कर सकते हैं। टैब्स में मौझूद इन ग्रूप्स में आपको दाएं जानिब नीचे एक एरो नज़र आएगा। इस एरो पर क्लिक करने से आपको मजीद आप्शिन्स नज़र आएंगी। Worksheets Microsoft Excel की File, Workbook कहलाती है। हर Workbook में एक से ज्यादा Worksheets होती हैं, जिनको Spreadsheets भी कहा जाता है। जब हम Microsoft Excel ओपन करते हैं तो, by default इसकी Workbook में तीन Spreadsheets होती हैं, जो आपको यहाँ नज़र आती हैं। यह देखें, Sheet 1, Sheet 2, Sheet 3, आप इन Worksheets को Rename, Add या Delete कर सकते हैं। इन Sheets के बाएं जानिब आपको यह मुख्तलिफ Arrows नज़र आ रहे हैं। इन Arrows की बदौलत, आप Worksheets को Scroll कर सकते हैं और अपनी Workbook की पहली या आखरी Sheet पर जा सकते हैं। Horizontal Scroll Bar अगर आपकी Workbook में ज्यादा डेटा हूँ, तो आप इस Scroll Bar की मदद से देख सकते हैं। इस Scroll Bar से आप Workbook में दाएं से बाएं या बाएं से दाएं मूव कर सकते हैं। Page View एकसल में आप तीन तरीकों से स्प्रेडशीट को देख सकते हैं। यहाँ से आपको Page View के तीन बटन नजर आएंगे। Normal View Page Layout View Page Break View एकसल ओपन करें तो बाई डिफॉल्ट हमारी Workbook नॉर्मल व्यू में खुलती है। इसमें लातादाद सेल्स और कॉलम्स होते हैं। Page Layout View Page Layout View से आप Workbook को Pages में ब्रेक करके देखती हैं। Page Break View ये व्यू आपको Workbook में मौजूद Spreadsheets का Overview दिखाता है। ये आपके लिए Page Breaks लगाने में मौविन साबित होता है। Zoom Control इस Slider की मदद से आप अपनी Spreadsheet को Zoom करके देख सकती हैं। और ये Plus और Minus के निशान आपको Zoom Percentage को जाहिर करती हैं। ये देखें। Slides को Move करने से आपकी Spreadsheet भी Zoom In, Zoom Out हो रही है। Working with your Excel Environment Ribbon and Quick Access Toolbar Ribbon और Quick Access Toolbar में आपको Excel में काम करने के लिए इस्तेमाल होने वाली Commands मिलेंगी। The Ribbon Ribbon में मुख्तलिफ Tabs होते हैं। हर Tab के अंदर Commands का एक Group होता है। जैसे यहां आपको Home, Insert, Page Layout वगएरा के Tabs नजर आ रही हैं। इन Tabs के अंदर मुख्तलिफ Commands के Group आपको नजर आएंगे। Ribbon को आप Customized यानि अपनी मर्जी से Arrange कर सकते हैं। To Customize the Ribbon आएए आपको Ribbon को Customize करने का तरीका बताती हैं। जिसमें आप अपनी मर्जी की Commands को Group कर सकते हैं। इसके अलावा आप पहले से मौजूद Default Ribbon को भी अपनी मर्जी के मुताबिक Customized कर सकती हैं। Ribbon पर Right Click करें। Customize the Ribbon पर क्लेक करें। आपके सामने ये Dialog Box खुल जाएगा। इस Dialog Box में New Tab के बटन को क्लेक करें। New Tab पर क्लेक करें। एक निया टैब बन जाएगा। जिसके अंदर निया Group भी होगा। इस बात को यकीनी बनाएं के New Group की Option Selected है। अब इस लिस्ट के बाएं जानिब कोई एक Command सिलेक्ट करें। और फिर Add की Option पर क्लेक करें। आप Command को बराहे रास्त ड्रैग करके भी इस Group में Add कर सकते हैं। जब आप Ribbon में Command को Add कर लें। तो OK का बटन क्लेक करें। Choose Commands From वाली Drop Down List को क्लिक करके All Commands की Option को मुंतखिब करें। To Minimize and Maximize the Ribbon Microsoft Excel 2010 में Ribbon को इस तरह डिजाइन किया गया है ताके ये यूजर की टास्क के लिए Responsive या Dynamic हो यानि ये स्क्रीन की Resolution के हिसाब से Minimize या Maximize किया जा सके। Ribbon के उपर इंतहाई दाएं जानिब इस Arrow को क्लिक करें। Ribbon Minimize हो जाएगा। अब Ribbon को Maximize करने के लिए इसी Arrow को दुबारा क्लिक करें। जब Ribbon Minimize हो तो आप Tab के उपर क्लिक करके Ribbon को Show करवा सकते हैं। और जब आप इसको इस्तिमाल नहीं कर रही होंगे तो ये खुद बखुद गाइब हो जाएगा। इसके इलावा आप Ribbon पर राइट क्लिक करके भी Ribbon को Minimize कर सकते हैं और इसको Maximize करने के लिए इसी Arrow पर क्लिक करना होगा। The Quick Access Toolbar Ribbon के बिलकुल उपर Quick Access Toolbar होती हैं। इस Quick Access Toolbar में Common Commands होती हैं, जिनको आप किसी भी टैप में रहते हुए आसानी से इस्तिमाल कर सकती हैं। इस Toolbar में पहले से Save, Undo और Repeat की Commands मौझूद होती हैं, लेकिन आप इसमें अपने आसानी के लिए अपनी मर्जी की Commands को Add कर सकते हैं। To Add Commands to the Quick Access Toolbar, Quick Access Toolbar के दाइं जाने, Drop Down Arrow को क्लिक करें। अब इस Drop Down List में से इन Commands को सिलेक्ट करें, जिनहें आपने Quick Access Toolbar में शामिल करना है। मजीद Commands के लिए More Commands की Option को सिलेक्ट करें। Backstage View Microsoft Excel में Backstage View आपको Saving, Opening, File Printing और Sharing की मुख्तलिफ options देता है। ये Backstage View, Microsoft Excel 2007 की Microsoft Office Button और Excel के पुराने Versions की File Menu की तरह है। ताहम ये सिर्फ एक Menu की बजाए Full Page View है, जो हमें काम के दौरान आसानी महया करता है। To get to Backstage View, File Tab पर क्लिक करें। आप इन By जाने वाली कोई भी Option चुन सकते हैं। इन Options में आपको Save, Save As, Open, Close, Info, Recent, New, Print, Save and Send और Help की Options आपको नज़र आएंगी। आईए इन Commands को देखती हैं। Save, इस Command से आप अपने Document या Workbook को Save कर सकते हैं। Save As, इस Option से आप अपनी Workbook को नए Location, नए नाम और Excel के किसी और Version, जिसे Compatibility View कहते हैं, में Save कर सकते हैं। Open, पहले से Saved या बनी हुई Excel Workbook को खोलने के लिए। Close, Workbook को बन करने के लिए। Info, Info की Option से आप अपनी Workbook जिसमें काम कर रहे हों की Information ले सकते हैं। और इसके साथ अपनी Workbook की Security Settings भी कर सकते हैं। मसलन, Permissions, Sharing और Version Management वगेरा। Recent, इस Option के जरिए आप हाल ही में Create की गई फाइल्स को खोल सकते हैं। New, यहां से आप नई Workbook बना सकते हैं। Print, इस Option से आप अपनी Workbook को Print करते हैं। Save and Send, Workbook को Save करके Email या Website पर Send कर सकते हैं। Help, यहां से आप Microsoft Excel की मदद या Help ले सकते हैं। Options, Excel में मुख्तलिफ Operations और Interface की Settings को देखने या तबदील करने के लिए। Exits, एक्सिट से आप Microsoft Excel को बन करते हैं। अपने Document में वापस जाने के लिए दुबारा Ribbon पर मौझूद किसी भी Tab पर क्लिक करें। Creating and Opening Workbook To Create a New Blank Workbook, नई Blank Workbook बनाने के लिए। File Tab को क्लिक करें। यह आपको Backstage View में ले जाएगा। New को Select करें। पहले से दस्तियार Templates में से Blank Workbook को Select करें। यह option पहले से Highlighted होगी। Create पर क्लिक करें। अब आपके सामने Excel Window में Blank Workbook खुल जाएगी। To Open an Existing Workbook आए, अब देखते हैं के पहले से बनी हुई Workbook को किस तरह ओपन करते हैं। File Tab पर क्लिक करें। यह आपको Backstage View में ले जाएगा। Open को Select करें। एक Dialog Box ओपन हो जाएगा। अब जो Workbook आपने Open करनी है, उसे Select करें। और Open पर क्लिक करें। अगर आपने हालिया बनाई हुई Workbook को Open करना हो, तो उसे Recent वाले File Tab से Open करें। ना के Open वाली Options से। Compatibility Mode बाज आपको ऐसी Workbook पर काम करना पड़ सकता है, जो Excel की पुरानी Versions में बनी हो। मसलन, Excel 2003 या Excel 2000 वगेरा। इस किसम की Workbook सिर्फ Compatibility Mode में Open हो सकती है। Compatibility Mode असल में तमाम नए और Advanced Features को Disable कर देता है, और उन Basic Features को Enable कर देता है, जो सिर्फ किसी Workbook को बनाने के लिए इस्तेमाल किये जाते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आप कोई ऐसी Workbook खोलें, जो Microsoft Excel 2003 में बनी हुई हो, तो आप सिर्फ वही Tabs और Commands इस्तेमाल कर सकते हैं, जो Microsoft Excel 2003 में हैं। ये देखें, हमने एक Workbook को Compatibility Mode में खोला हुआ है, आप देख सकते हैं कि Insert टैब में मौजूद Sparkline और Slicer की Options Disable हो गई हैं, और सिर्फ 2003 वाली Options दस्तेयाब हैं। इस Compatibility Mode से निकलने के लिए ज़रूरी है कि आप Workbook को मौजूदा वर्जन में सेफ करें। क्यूंकि अगर आप ऐसी Environment में काम कर रही हैं, जहां बाकी लोग पुराने वर्जन में काम करती हैं, तो ये सबसे बहतर है कि आप Workbook को Compatibility Mode में रहने दें। ताकि इस Workbook की File Extension तबदील ना हो। और ये Workbook तमाम लोग आसानी से Access कर सकें। To Convert an Excel Workbook, अगर आप Microsoft Excel 2010 के तमाम फीचर्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आप अपनी Workbook को Microsoft Excel 2010 के File Format .xlsx में Convert कर सकते हैं। File Tap पर क्लिक करें और Backstage View को Access करें। Convert command को ढूंडें और Select करें। आपके सामने Save As का Dialog Box जाहिर होगा। Location को Select करें जहां आपने अपनी File सेव करनी है। File का नाम दें और Save को क्लिक कर दें। आपकी Workbook नई File Type के साथ सेव हो जाएगी। Cell Basics अब आपको जाननी की जरूरत है कि आप Microsoft Excel 2010 में Cell पर कैसे काम कर सकते हैं ताके आप Excel में काम करते हुए मुख्तलिफ Mathematical Operations जैसे Calculate, Analyze और Organize वगेरा परफॉर्म कर सकें। इस Lesson में आप सीखेंगे के Cells को Select कैसे करते हैं In Cells में Content या मवाद कैसे इंसर्ट करना है। Cell को Delete करना Cell को Cut, Copy, Paste करना Cells को Drag या Drop करना Fill Handles की मदद से Cells को Fill करना Introduction to Cells and Cell Content Cells, Microsoft Excel की Worksheet की बुन्यादी इकाई हैं Cells में आप, Text, Formatting, Attributes, Formulas और Functions को डेटा के तौर पर इंसर्ट कर सकते हैं Worksheet में मौजूद इन मुस्ततील नुमा या Rectangular Boxes को Cell कहा जाता है Row और Column के Intersecting Point पर Cell बनता है हर Cell का नाम और Address होता है जहां Column और Row Intersect करती हैं इस Point का जो Address बनता है वही इस Cell का नाम होता है Cell का Address यहां उपर Name Box में जाहिर होता है यह देखें C5 Cell इस वक्त Selected है आप एक वक्त में एक से ज्यादा Cells भी Select कर सकती हैं दो या दो से ज्यादा Cells का Group Cell Range कहलाता है जब आप एक से जायद Cells का Address देना चाहते हों तो आपको यह Cell Range मदद करेगी जिसके जरीए आप एक से जायद Cells का Address दे सकते हैं इस तरीके में आप Cell Range के पहले और आखरी Cell का Reference देती हैं और इसको Colon की मदद से Separate करते हैं मिसाल के तोर पर एक Cell Range है जिसमें A1, A2, A3, A4 और A5 Cells हैं तो इस Cell Range के Address होगा A1, A5 यानि इसको Name Box में A1, A5 की शकल में लिखा जाएगा To Select a Cell, Cell पर क्लेक करें जब आप किसी भी Cell पर क्लेक करेंगी तो आप देखेंगी कि इसके गिर्द एक Black Color का Border बन जाता है और इसके साथ-साथ Column Heading और Row Heading भी Highlighted हो जाती है माउस बटन को छोड़ें, Cell selected ही रहेगा जब तक आप किसी और Cell को सिलेक्ट न कर लें आप Worksheet में Cells को सिलेक्ट करते हुए, कीबोर्ट की Arrow Keys के साथ भी Navigate कर सकती है To Select Multiple Cells, किसी भी Cell पर क्लिक करके Select करें अब माउस को क्लिक करते हुए, Drag करें आप देखेंगे कि जहां-जहां से माउस ड्रैक करते हुए आगे जा रहा है वो तमान Cells सिलेक्ट होते चले जा रही हैं अब माउस को छोड़ें, यह देखें, Selected Cell अब भी Selected है जब तक आप इस Worksheet में किसी और Cell पर क्लिक न करें Cell Content Microsoft Excel में हर Cell का अपना Data, Text, Formatting, Formula और Function होता है Text Cells के अंदर Text, Letters, Number और Date को लिखा जाता है Formatting Attributes Cell का अपना Formatting Style हो सकता है जिस से आप इस Cell के Text, Numbers और Dates को अलहता-अलहता Format करके डिस्प्ले कर सकते हैं मिसाल के तौर पर Dates को Month, Day, Year या Month, Day, Year के Format में डिस्प्ले किया जा सकता है Comments Cells के साथ आप Comments का इजाफ़ा भी कर सकते हैं जिनमें आप अपने लिए या किसी Reader के लिए Reference देते हैं कि इस Data का क्या मकसद है जिससे Review करने में आसानी होती है Formulas and Functions Cell Values को Calculate करने के लिए Formulas और Functions की जरूरत पढ़ती है मिसाल के तौर पर Sum, Bracket Begins, Cell 1, Comma, Cell 2, Bracket Closed एक फॉर्मिला है जो के एक से जायद Cells के Data को Add कर सकता है To Insert Content Cell को Select करें अब अपने Keyboard की मदद से इस Cell में Data डालें आप देखेंगे कि Cell में Content लिखा जा रहा है इसके साथ साथ ऊपर Formula Bar में भी यही Content लिखा जा रहा है आप इस Content को Formula Bar में चेंज भी कर सकते हैं और यह इसी तरह Automatically Cell में भी चेंज हो जाएगा To Delete Content Within Cells जिन Cells में से Content आप Delete करना चाहते हैं उनको Select करें Home Tab में Editing के Group में Clear की Option पर Click करें आपके सामने यह Sub Menu खुल जाएगा इस Menu में से Clear Content की Option पर Click करें आप यही काम करने के लिए अपने Keyboard का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इस मकसद के लिए एक Cell में से Content डिलीट करने के लिए Backspace Key और एक से Zाईट Cells से Content क्लियर करना चाहते हैं तो Keyboard से Delete Key Press करें To Delete Cells यह तु था Cells से Content डिलीट करने का तरीका अब हम आपको Cell डिलीट करने का तरीका बताते हैं जिन Cells को डिलीट करना हो उनको Select करें Home टैब में Cells के ग्रुप में जाएं और Delete की Option को Click करें यहां यह बात काबिल जिक्र है कि Cell से Content डिलीट करना और Cell को डिलीट करना इन दोनों में बहुत फर्क है अगर आप Cell से Content डिलीट करते हैं तो Cell वर्कशीट में मौझूद रहता है लेकिन अगर आप Cell को ही डिलीट करने तो Cell वर्कशीट से डिलीट हो जाएगा लेकिन इससे नीचे वाले Cell इसकी जगा खुद बखुद ले लेंगे To Copy and Paste Cell Content जिन Cell को Copy करना हो उनको Select करें और Home Tab में Copy Command को तलाश करें Copy Command को क्लिक करें ये देखें Cells के Border की Appearance या शकल तबदील हो गई है अब जहां और जिन Cell में आपने ये Content पेस्ट करना हो उनको क्लिक करें Paste Command क्लिक करें ये देखें Copy किया हुआ Content पेस्ट हो गया To Cut and Paste Cell Content जिन Cell को Cut करना हो उनको Select करें Cut Command पर क्लिक करें जो आपको Home Tab में Clip Board के ग्रूप में नजर आ रही है जहां Content पेस्ट करना हो उस Cell पर क्लिक करें Paste Command पर क्लिक करें आपका Data या Content उरिजिनल से रिमूव होकर नई जगह नए Cell में पेस्ट हो जाएगा To Access More Paste Options Microsoft Excel में आपके पास Paste Command की चंद Options मसीद भी हैं जो आपको इस Paste Command के नीचे Drop Down Arrow को क्लिक करने से मिलेंगी ये Options Microsoft Excel के उन Advanced Users के लिए फायदा मन्द हो सकती हैं जिनें ऐसी Worksheets में काम करना होता है जिनमें Formulas and Formatting बहुत ज़्यादा इस्तमाल हो हमारे पास Paste Command की मजीद ये Options नजर आती हैं Paste Paste Formulas Paste Formulas and Number Formatting Keep Source Formatting No Borders Keep Source Column Width Transpose Values and Number Formatting Values and Source Formatting Formatting Paste Link Picture Linked Picture Paste Special To access formatting commands by right-clicking जिन सेल्स को format करना हो उनको सिलेक्ट करें In Selected Cells पर right-click करें एक डायलोग बॉक्स खुल जाएगा जिसे आपको फर्मैटिंग की मुक्तलिफ options मिल जाएंगी To drag and drop cells जिन सेल्स को move करना हो उनको सिलेक्ट करें अपने माउस को इन सिलेक्टिट सेल्स के बॉरर के किसी भी एज़ पर रखें ये देखें इसकी शकल कुछ यूँ हो गई है यानि वाइट प्लस साइन की बजाए ये अब four headed arrows की सूरत में तबदील हो गया है अब इन सिलेक्टिट सेल्स को क्लेक करें और नई जगा ट्रैक कर दें माउस को छोड़ें आप देखेंगे कि ये सिलेक्टिट सेल्स नई जगा ड्रॉप हो गए है To use the fill handle to fill cells जिन सेल्स या कॉंटेंट को इस मकसद के लिए इस्तिमाल करना हो उनको सिलेक्ट करें आप सेल्स कॉंटेंट को उमूदन और उप्टी यानि वर्टिकली और होरिजॉंटली फिल कर सकती है माउस को fill handles पर position करें क्लिक नहीं करना ये देखें माउस पॉइंटर की शकल कुछ इस तरह हो जाएगी यानि वाइट क्रॉस से अब प्लस या जमा की शकल का हो गया है इस fill handle को click और drag करें यहां तक के तमाम सेल्स जिनको आप फिल करना चाहते हैं वो highlighted हो जाएगी माउस release करें और ये आपके सेल्स फिल हो गए Working with columns, rows and cells By default, एक नई workbook में हर row और column की एक मखसूस लंबाई और चोड़ाई होती है आप हर column और row की height, width को अपनी जरूरत के मताबिक मुख्तलिफ तरीकों से तबदील कर सकती है To modify column width Mouse pointer को column line पर लेकर जाएं, जो आपको column heading पर मिलेगी आप देखेंगे कि column line पर mouse pointer ले जाते ही, उसकी शकल white cross से double arrow जैसी हो जाएगी अब mouse क्लिक करें और column line को drag करते हुए बाएं तरफ लेकर जाएं ये देखें, column की छोड़ाई या width बढ़ रही है अगर आपको किसी cell में pound signs नजर आएं, तो समझ जाएं कि इस cell में data ज्यादा है और cell की width या चोड़ाई कम है जब आप इस cell या column को बताए गए तरीके के मताबिक change करेंगे, तो आपको इन pound sign की जगा, data या content नजर आना शुरू हो जाएगा To set column width with a specific measurement, जिन columns को modify करना हो, उनको select करें Home tab में format command पर click करें, format drop down menu खुल जाएगा Column width को select करें Column width dialogue box खुल जाएगा, इसमें मखसूस पैमाश लिखें Okay का button क्लिक करें, आप देखेंगे के worksheet के तमाम cells की width change हो जाएगी Format drop down menu से auto column width की option को select करें Worksheet के तमाम cells की width खुद बखुद auto adjust हो जाएगी और तमाम text content खुद बखुद adjust हो जाएगा To insert rows, जिस rows से नीचे नई row insert करनी हो, उसे select करें Selection के लिए left number पर क्लिक करें Home tab से insert command पर क्लिक करें आपकी worksheet में नई row का इजाफा हो जाएगा जब आप Excel sheet में नई row, column या cells का इजाफा करती हैं तो आपको नए inserted cells के साथ Insert option बटन नजर आएगा इस बटन के जरीए आप मुन्तखिब कर सकते हैं कि आपने इन नए cells, rows या columns को कैसे format करना है Formatting की मजीद options तक रसाए के लिए इस insert option बटन पर मौस लेकर जाएं और उस पर बने drop-down arrow पर क्लिक करें To insert columns जिस column के आगे या पहले आपने नया column add करना हो उसको select करें मिसाल के तौर पर अगर आपने A और B के दर्म्यान column add करना हो तो column B को select करेंगे Home tab पर Insert command पर क्लिक करें ये देखीं आपकी worksheet में एक नया column add हो गया है By default जो नया column add होता है इसकी formatting इसके left या बाय जानब वाले column की तरह ही होती है लेकिन formatting की मजीद options के लिए माउस को Insert Options बटन पर होवर करके उसके drop-down arrow को क्लिक करें जब आप rows या columns का इजाफा करते हैं तो इस बात को यकीनी बनाए कि उसे अगली row या column की heading select हो ताके उस row या column में तमाम cells selected हो क्यूंकि अगर आप किसी row या column में एक cell को select करेंगे तो उसके नतीजे में सिर्फ एक cell ही insert होगा To delete rows जिन rows को delete करना हो उनको select करें Home tab से delete command पर क्लेक करें ये देखिए worksheet से selected rows delete हो गई है To delete columns जिन columns को delete करना हो उनको select करें Home tab से delete command पर क्लिक करें आपकी worksheet से selected column delete हो गई है Wrapping text and merging cells बाज उकात ऐसा होता है कि cells में data या content इतना ज्यादा होता है कि हम उसे ठीक तरह से read नहीं कर पा रहे होते तो हमें text wrapping की ज़रूरत पढ़ती है Text wrap आपके content को cell में multi lines की सुरत में arrange कर दीता है यानि एक cell का सारा content आसानी से readable हो जाता है To wrap text जिन cells को wrap करना हो उनको select करें Home tab से wrap text की command को मुंतखब करें आप देखेंगे कि इन cells में मौझूद content wrap हो गया है और अब हम इसे आसानी से read कर सकते हैं अगर आप text wrapping को ख़त्म करना चाहते हैं तो इसी command wrapping को re-click करें आपका text unwrap हो जाएगा To merge cells using the merge and center command जिन cells को merge करना हो उनको select करें Home tab से merge and center command पर click करें मुंतखिब शुदा cells merge हो जाएगे और उनमें text भी centered हो जाएगा अगर आप merging नहीं चाहते तो merge and center को re-click करें Merge to the cells दोबारा अपनी पहली वाली position में आ जाएगे To access more merge options अब हम Home tab पर merge and center command के drop-down arrow को click करके merging की मजीद options को देखते हैं इस drop-down arrow को click करने से एक drop-down menu खुल जाएगा जिसमें आपको ये options मिलेंगी Merge and center ये selected cells को merge करके एक ही cell बना देता है Merge across Selected cells की हर row को merge करके एक बड़ा cell बना देता है ये उस वक बहुत मुफीद होता है जब एक से ज्यादा रोज को merge करना चाहें Merge cells Selected cells को merge करके एक cell बना देता है Unmerged cells मुंतखब करता या selected cells को unmerge कर देता है Formatting cells याद रखें कि ऐसी spreadsheets जो formatted ना हो उन्हें read करने या पढ़ने में बहुत दुश्वारी होती है और ये एक reader के जहन पर बहुत बुरा असर डालती है Formatted text और formatted cells एक spreadsheet की visibility को enhance करते है Objectives इस lesson में आप सीख सकेंगे के Text और cells का रंग और style किस तरह तबदील किया जाता है Text को align कैसे करते हैं Number और dates पर special formatting किस तरह apply करते हैं Formatting text Ribbon में आपको text formatting के हवाले से Font, alignment, style वगरा की commands मिलेंगी Font की command से आप style, size और color को change कर सकते हैं Alignment command से आप ये तायून करते हैं के horizontally या vertically cells में text किस तरह से जाहिर किया जाएगा Number commands से आप number और dates की display setting चेंज कर सकते हैं To change the font जिन cells को modify करना हो, उनको select करें Home tab में font styles के drop down arrow पर click करें तो font drop down menu खुल जाएगा Mouse को मुख्तलिफ fonts पर hover करके अपनी पसंद और जरूरत के मुताबिक font style को मुंतखब करें To change the font size जिन cells को modify करना हो, उनको select करें Home tab में font size के drop down arrow को click करें ये font size drop down menu खुल गया मुख्तलिफ font sizes पर mouse hover करके अपनी मर्जी और जरूरत के मुताबिक font size set करें जब आप mouse hover करते हैं, तो font size का live preview आपकी worksheet में नजर आ रहा होता है जिसे देखते हुए आप font size का इंतखाब आसानी से कर सकते हैं font size के इंतखाब करके click करें, आप font size को grow font और shrink font commands से भी कम या ज्यादा कर सकते हैं To use the bold, italic and underline commands, जिन cells को modify करना हो, उनको select करें अब home tab में fonts group से bold, italic या underline commands को click करें To add a border, जिन cells को modify करना हो, उनको select करें Home tab के अंदर fonts group में यहां borders command के drop down arrow को click करें Border drop down menu खुल जाएगा यहां से अपनी मर्जी का border style मुंतखब करें आप border का style, line color, line style भी अपनी मर्जी का set कर सकते हैं इसके लिए आप draw borders की command से अपनी मर्जी का border draw करें और border line style वगेरा अपनी जरूरत के मुताबिक set करें To change font color, जिन cells को modify करना हो, उनको select करें Home tab के अंदर font color के drop down arrow को click करें Font color menu खुल जाएगा माउस को मुख्तलिफ font colors पर hover करके अपनी पसंद और जरूरत के मताबिक font color को मुंतखब करें Font color menu से आप more colors की option पर click करके मजीद colors को मुंतखब कर सकते हैं To add a fill color, जिन cells को modify करना हो, उनको select करें Home tab के अंदर font script में fill color कमांड के drop down arrow को click करें Fill color menu खुल जाएगा मुख्तलिफ fill colors पर माउस हौवर करके अपनी मर्जी और जरूरत के मताबिक fill color सेट करें जब आप माउस हौवर करते हैं, तो fill color का live preview आपकी worksheet में नजर आ रहा होता है जिसे देखते हुए आप अपनी मर्जी के fill color का इंतखाब आसानी से कर सकते हैं To change horizontal text alignment, जिन cells को modify करना हो, उनको select करें Home tab में मौझूद alignment group के अंदर आपको ये तीन options नजर आएंगी Align text left Align text left से cell में मौझूद data left align हो जाता है Center इस command से cell में मौझूद data या content सेल की दर्म्यान या center में align हो जाता है Align text right इस से cell का data, दाएं या right side पर align हो जाता है To change vertical text alignment, जिन cells को modify करना हो, उनको select करें Alignment group में आपके पास तीन options है Top align इस option से cell में लिखा content सेल के top पर align हो जाता है Middle align Middle align से cell data middle में aligned हो जाता है इस से cell में लिखा गया text या data, cell के नीचे aligned हो जाता है By default, किसी भी worksheet में numbers, cells में bottom right aligned होते हैं जबके text या अलफाज, cell में bottom left aligned होते हैं Formatting numbers and dates Microsoft Excel का सबसे बड़ा feature ये है कि आप इसमें number और dates को कई मुख्तलिफ तरीकों से format कर सकते हैं मिसाल के तौर पर आप number को currency symbols, decimal या percent symbols के हिसाब से format कर सकते हैं To format numbers and dates, जिन cells को modify करना हो उनको select करें Home tab में number format commands group में इस drop down arrow पर click करें इस drop down list में से अपनी मर्जी का number format मुंतखब करें कुछ number formats के लिए आपको increase decimal या decrease decimal की commands को select करना होता है ये commands आपको number format में यहां मिलेंगी अब हम आपको number format के drop down list में नजर आने वाली options के बारे में तफसील से बताते हैं General By default, worksheet का हर cell इसी general format setting पर set होता है यानि जब आप किसी भी cell में data insert करते हैं तो Excel by default इस input को general formatting में लिखता है Number इस format में numbers decimal की सूरत में लिखे जाते हैं मिसाल के तौर पर आपने cell format अगर number पर set किया हुआ हो और आप किसी cell में 4 लिखें तो Excel इसको खुद बखुद बदल कर 4.00 लिख देगा Currency Currency format में number को currency के तौर पर assume किया जाता है और आप कोई भी number जब किसी cell में enter करेंगे तो Excel इसको currency के तौर पर लिखेगा मिसाल के तौर पर अगर आपने number formatting currency पर set की हो और किसी cell में 4 लिखें तो Excel इसको currency के format में कुछ यू लिख देगा Accounting इस format में भी values को currency की शकल में ही लिखा जाता है लेकिन इसमें फर्क यह है कि currency symbol और decimals को खास तौर पर right और left align किया जाता है यह formatting, लंबी accounting, list को पढ़ने में मददगार होता है Short date यह format कुछ इस तरह का होता है मिसाल के तौर पर August 8, 2014 को यू लिखा जाएगा 8 slash 8 slash 2014 Long date Long date format में dates को पूरी तफसील से लिखा जाता है जैसे weekdays, month, years dd, m, yyy, yy Time इस format में time को यू लिखा जाता है hours colon, minutes colon, seconds, hh colon, mm colon, ss, और am या pm notes Percentage Percentage format में data को percent sign के साथ लिखा जाता है मिसाल के तौर पर अगर आप .75 लिखते हैं तो percentage format इसको 75.00 परसेंट की शकल में लिखेगा Fraction इस format में data को forward slash के साथ लिखा जाता है मिसाल के तौर पर अगर आपने Fraction format set किया हुआ है और Excel में एक बटा चार enter करते हैं तो वो as it is यानि उसी तरह लिखा जाएगा लेकिन अगर आपकी format setting general हो तो Excel इसको date समझेगा और इस figure को बदल कर 4 January लिख देगा scientific इस format में numbers को scientific notations में लिखा जाता है मिसाल के तौर पर अगर आप Excel में 1,4,000 लिखें तो आपको इसके नतीजे में 1,40E जमा 05 लिखा नजर आएगा By default Excel किसी भी value को जो अददी निजाम में बहुत बड़ी हो उसको scientific notation में लिख देता है Text आखिर में लिखी मिलेगी इस option के जरिये आप number format को कस्टमाइज कर सकते है मिसाल के तोर पर आप US dollar sign को किसी और currency या PKR में तबदील कर सकते हैं इसी तरह आप decimal places को भी change कर सकते हैं